भारत की देव भूमी यानी उत्तरा खंड के रुद्र प्रयाग जिले में इस्थित है अद्भुत तीर्थ स्थल उखी मट गुप्त काशी गोपेश्वर सडक मार्पर इस्थित उखी मट रुद्र प्रयाग जिला मुख्याले से 41 किलो मिटर की दूरी पर है ये खुबसूरत धार्मे का स्थल 1317 मीटर की उचाई परिस्थित है सबसे खास बात यह है कि सर्दियों के महीनों में यह मंदिर केदारनाथ और मध्य महेश्वर मंदिर की मूर्तियों का घर होता है भगवान के दारनाथ की पूजा इन छह मा में यहीं की जा सकती है चबकि भगवान उमकारेश्वर की पूजा उखीमठ में पूरी साल की जाती है किवंदती के अनुसार उखीमठ का नाम बानासुर की पुत्री उशा के नाम पर पड़ा है बानासुर की बेटी उशा की शादी भगवान कृष्ण के पोते अनिरोध से उखीमठ में ही हुई थी ऐसा माना जाता है कि उशा के नाम पर ही उखीमठ का नाम रखा गया था उशा, अनिरोध भगवान, शिव, देवी पारवती और मान धाता को समर्पित कनात्मक प्राचीन मंदिरों के अलावा उखीमठ को आस पास के कई दूसरे महत्वपून दर्शनी अस्थलों के शुरुवाती पॉइंट के रूप में भी माना जाता है दूसरा केदारनात कहे जाने वाले मध्य महेश्वर, तीसरा केदार कहे जाने वाले तुंगनात, ताजे पानी की प्राकृतिक जील देवरिया ताल ऐसे इस थल हैं जिनके लिए उखीमठ से जाया जा सकता है उखीमठ से हिमाले श्रिंकला की बर्फ से धकी चोटियों का शानदार नजारा दिखाई देता है और साथ ही केदारना चोटी, चोखंबा और अन्य नजारे भी देखे जा सकते हैं उखीमठ रुद्र प्रयाग गौरीकुंड गुप्त काशी से सीधी बस सेवा द्वारा जोडा हुआ है सबसे नजदी की रेलवे स्टेशन रिशिकेस से उखीमठ 180 किलोमेटर दूर है और देहरा दुन के जॉली ग्रांट हवाई अग्डे से 196 किलोमेटर दूर है